Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। तो जैसा कि दोस्तों पता है अभी सर्दियां चल रही हैं, सर्दियों में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी, ड्राई और बेजान हो जाती है और ऐसे में इसी स्किन पर खुजली, दाग धब्बे, रैशेज वगैरह होने लगते हैं और बहुत ज़्यादा बॉडी लोशन, बहुत ज़्यादा क्रीम्स वगैरह भी ट्राई करने के बाद अगर हमारी स्किन मॉइस्चराइज़र नहीं रह रही, रहती भी है तो थोड़ी बहुत देर के लिए रहती है और फिर से ड्राई हो जाती है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, उसके लिए मैं आज आपको बहुत ही अच्छी होम रेमेडी बताऊंगी। और उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ना किया हो तो वो कर लें, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाकर लाते रहें। तो चलिए आज की हम होम रेमेडी बनाते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी, एक बाउल लेना है हमें और उसमें थोड़ा सा शहद लेना है। ये आधा चम्मच के करीब शहद है। और अब तो अब हमें इसमें लेनी है एक चम्मच ग्लिसरीन और अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा एक लोशन बनकर तैयार हो गया, जो हम सर्दियों में अपने फेस पर, हाथ पैर पर लगा सकते हैं, जिससे कि हाथ पैर, चेहरा अपना सॉफ्ट रहे। तो इसको हम लगा सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, शहद में हम एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारी स्किन को चमकदार बनाता है और ग्लिसरीन हमारी स्किन को मॉइस्चराइजर रखती है। और इन दोनों को मिक्स करके लगाने से समय से पहले जो हमारी स्किन पर झुर्रियाँ होने लगती हैं, ग्लिसरीन में उनको ख़त्म करने के गुण होते हैं, जो समय से पहले झुर्रियाँ होने लगती हैं उनको ख़त्म करती है और शहद स्किन को चमकाता है और ग्लो देता है। और इन दोनों का लोशन बनाकर लगाने से हमारी स्किन की जो ड्राइनेस है ख़त्म हो गई है, वो वापस आएगी, सॉफ्ट होगी, स्किन हमारी सॉफ्ट और मुलायम हो जाएगी। और अपनी स्किन पर जो दाग धब्बे हो गए हैं, कालापन आ गया है, वो भी सही हो जाएगा इससे। इसको हमें रात में लगाना है, लगा के सो जाना है, फिर इसे सुबह नॉर्मल पानी से धुल देना है। फिर उसके बाद हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्चराइज़र दिखेगी। तो इसे हमें डेली यूज करना है। सर्दियों में इसे लगाना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्चराइज़र रखता है, तो इसे हमें ज़रूर लगाना चाहिए सर्दियों में। इसे लगाने से सर्दियों में हमारी स्किन जो रूखी, बेजान और ड्राई हो जाती है वो नहीं होगी, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्चराइज़र रहेगी। तो इसे लगाएं। और और इनमें कोई ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता है, ये हमारे घर में आसानी से अवेलेबल रहती हैं और हम इतने महंगे महंगे प्रोडक्ट पे खर्चा कर देते हैं। आप एक बार इसको ट्राई करके देखें, इससे हमारी स्किन सॉफ्ट और मॉइस्चराइज़र रहेगी। तो इसे लगाकर ज़रूर देखें। और मार्केट वाला लोशन वगैरह लगाते हैं तो उसकी सॉफ्टनेस थोड़ी देर तक रहती है और बाद में वो ख़त्म हो जाती है। तो इसे हम अगर डेली यूज़ करते हैं, रात में लगाते हैं, सुबह धुल देते हैं तो दिन भर हमें कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इससे अपनी नेचुरल रूप से ही अपनी स्किन मॉइस्चराइज़र रहेगी और मुलायम और सॉफ्ट दिखेगी। तो इसे लगा कर देखें आप। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी सभी वीडियो आप तक पहुँच। Thanks watching my video. Thank you.